तो चलिए शिरुवात करते हैं आटम इन माहाट अपिसोड 5 की जैसा कि अपने पिछले अपिसोड में देखा था कि यूंसू ने जूंसू को देख लिया होता है जूंसू कुछ पूछने के बाद यूंसू के साथ अपने कारण बैठता है और वो यूंसू के सामने से गुजर जाता है ये देखकर यूंसू जूंसू की कारगा पीछा कर रही होती है कुछी मिनट बाद जुन्सु यूमी के साथ बीच पर पहुच जाता और वहाँ पर वो सारे मुमेंट याद कर रहाता है जो कि उसने यून्सु को सथ बताए होते हैं उसी टाम यूमी को वहाँ पर तेसु दुखाय देता है तो फिर वो जुनसु को बताती है जुनसु तेसु को देखते है उसे अपने पास बलाता है तेसु के पास जाता और उससे बात कर रहा था और यूमी वहीं दूर जाकर बैठी हुई होती है तेसु को गाल लाल होता है जुन्सू पूछ रहा होता है कि ये किस ने किया है, फिर तेसुक बूर रहा होता है कि ये मेरी परसनल मेड ने किया है, ये सुनते है जुन्सू बहुत जाता गुस्से में आता है, वो तेसुक से बूर रहा होता है कि तुम मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड हो, लेकिन कभी कर बात किये वो काफी अच्छी है अगर तुम उसके बार में सीरिस नहीं हो तो फर तुम यहें पर रुख जाओ तेसु कहरा होता है कि मैं उसके बार में बिल्कुल सीरिस हूँ तब ही यूमी जुनसु के पास आकर बोर्ट रही होते है क्या तुम मुझे यहाँ पर ड्रॉ नहीं करोगे जुनसु यूमी की बात मानता है फिर वो स्टिक लेकर बीच पर एक फेस ड्रॉ कर रहा होता है फेस ड्रॉ हो जाने के बात यूमी बोर्ट रही होते है कि यह बहुत गर जीहान की जगे पर जाते हैं जीहान ने जो जगए buff ली होती है तो फिर जूंस और जूंस आइलाए बात करने के लिए युमी और तेऊ सुक बहार बैठवे होते है जीहान उन दोने के कफे लेके लेका है राते हैं युमी का पहला प्याँ कि मैं जुन्सू का फ्रेंड हूँ, यूमी का पहला प्याद और जो लीडी अंदर गई उसका बॉइफरेंड हूँ मैं, जिहान कुछ भी नहीं बोलता रहा हूँ, उनके जाने के बाद यूमी तेसू से बूर रही होती है कि तुम्हें ऐसे जिहान से बात नहीं करनी चाहिए लेकिन एक बाता हूँ, क्या तुम वाकई में उस पर इंटरस्टेड हो लड़की में? तेसू कहा बोलता हूँ, कह रहा होता है कि मैं यह नहीं समझ पा रहा हूँ, कि वो लड़की जुन्सू से कैसे रिलेड़ेड है, इदर क्लास्रूम के अंदर जुन्सू और यून्सू बैठ हुए होते हैं, जुन्सू बोल रहा होता है कि मुझे तो आइडिया नहीं था कि तुम मेरे पजामा लेकर आई थी, यहां तक कि तुमने होटल मेरा फोन भी चार्ज किया तर मैं तुम नहीं पैचान पाया, जुन्सू बोल रहा होता है कि मुझे भी नहीं पता था कि जुन्सू हां कहता है फिर युन्सू पूश रही होती है क्या मॉमा डेड़ा भी यूस में है जुन्सू हां बोलता है फिर युन्सू कहरी होती है कि मैंने तुम्हें बहुत जाता मिस किया है मैंने कभी नहीं सुझा था कि मैं तुम्हें दुबारा देख पाऊंगे लेकिन तुम से मिलकर बहुत जादा खुशी हो रही है मुझे ये कहने के बाद हो तुमने की दूसरे की ओर देख रहे हो तो नों की आँकों में आसो आ जाते हैं थोड़ी देर बाद शाम हो जाते है तो फिर तेसुक युनसु को घर छोड़ने के लिए जा रहा होता है तेसुक अपनी कार में जब युनसु को छोड़ने जा रहा था उससे पूश होता है क्या तुम वाकई में जुनसु की कजन हो युनसु हाँ बोलती है तेसुक मुझे अगर कह रहा होता है कि चलो दुबार सा शुरुआत करते हैं क्या तुम मुझे अपने कजन के बेस्ट फ्रेंड में रिकार्ड नहीं कर सकती हो ये बहुत जादा टेरिबल हो गया है क्योंकि अगर जुन्सु को पास चल गया क्या तुमारे ले इतना बॉर्डंट है युन्सु हा बोलती है इसके कुछ देर बात तेसुक युन्सु के साथ होटल में जाता और वहाँ पर मैजर किम से मिल रहा होता है मिलने के बाद वो उनसे बूर रहा होता है कि युन्सु की कोई भी गलती नहीं थी साली गलती मेरी थी और वैसे भी उस दिन कुछ नहीं हुआ था मैनेजर के मुढ़ रही होती है कि मैंने कब कहा कि यूंसू को यहां से रिजाइन करने के लिए और अब तुम यहां पर अपने वार्फरंड को लेकर आई हो मुझे दिखाने के लिए यह सुनते हैं तेसू गुस्से में तरो चलाकर बूर रहा होता है कि यूंसू बहुत ही अच्छी लड़की है किसी तरीके से यूंसू तेसू को बाहर लेकर जाते है ताकि वो और बात ना बिगाड़ दे उसे बाहर निकलने के बाद वो मैंकर इनके बात करते है चली जाती है अपने घर की हूर रात को यूंसू अपने घर बे पहुंशती है वाँ पहुत चाती है माम उरच जाती है और उससे ब автомसी बहुत है कि आज क्या हुआ ता क्या तक तुमारे बRAYत ने दुबारा उस ओर्ड मैन के साथ तुम्हें डेट पे बेजने के लिए मजबूर किया उसकी टाइम गुस्से में वहाँ पर यूंसू का भाई पहुच जाता है यूंसू से देखकर बाहर भाग जाती है और उसका भाई भी बाहर जाता है उसका पकड़ने के लिए फिर हो कुछ पैसा अपनी मौम को देती है और वहां से चली जाती है अपने समान लेकर अगली सुपह जूँसू उठता है और बाहर चाता है और देखता है कि वहाँ पर यूंसू बैटर बेही होती है जूंसू जूँसू को देखकर उससे बलाता है क्या तुमारे पास मेरे ले एक room है यहाँ पर जुनसू हाँ बोलता by तर उसे अंधर लेकर जाता है फिर वो युनसू एक room दिखाता रोग दूसरे room में चला जाता है वहाँ पर पहुच कर वो एक tube निकालता है वो समझ जाता है फिर वो ट्यूब को लेकर बाहर जाते है रो जूंसू के पास जाकर बैठ जाते है उसे बता रही होती है कि मैं घर छोड़ कर आई हूँ अगर सच बताओं तो मेरे ब्रेदर के साथ मेरी फाइट हुई है जूंसू बोड़ रहा होता है कि कोई बात नहीं और तुम्हें मुझे कुछ बताने की जोड़ नहीं है और मैं चाहता हूँ कि तुम मेर साथ रहो अब से ये बोलकर रो मुस्किराता है फिर वो यूंसू को उसकी रूम में लेका जाता रह वहाँ पर सुलाद देता है यूंसू के सोजाने के बाद वो यूंसू से माफी मांगना तो रोने लग जाता है कुछ घंटे बीतने के बाद जूंसू यूंसू के भाई से मिलने के ले जाता है और उसे मिलने के बाद उसे पीटने लग जाता है और उसे कह रहा होता है कि तुम पनी मौं को बता देना कि अपसे यूंसू मेर साथी रहेगी एक बात ध्यान रखना तुम अगर तुमने अपसे यूंसू पे हाल लुडाया तो फिर तुम्हारा इससे बुरा हाल होगा ये कहकर वो वापस चला जाता है जूंसू वापस घर पौस्तर हो देता है कि यूंसू जाग गई होते है इस वैसे वो दोनों मार्केट जाते हैं कुछ समान लेने के लिए यूंसू वजटेवर खरीटे हैं मार्केट से ताकि वो जूंसू के लिए डिनर प्रिपेर कर सके पूरी शापिंग करने के बाद वो दोनों वापस घर पहुसे हैं तो फिर वो देखता है कि वहाँ पर यूंसू पहले से मौजूद होती है वो उन दोनों को बैठाती है और उन दोनों के लिए खाना सर्फ करती है जो कि उसकी माम ने उनके लिए पैक किया होता है वो खाना खारे होते है फिर यूंबी यूंसू सो पूछ रहे होते है कि तुम कितने दिनों के रुखोगे यहाँ पर यूंसू बोल रहा होता है कि अब से यूंसू मेरे साथी रहेगी और वैसे भी इसके पास कोई जगे नहीं आप रहने की यूमी बोल रही होते है कि ये तो अच्छी बात है वैसे ही मुझे काफे चिंता हो रही थी कि यहाँ पर जुनसू अकेला रहेगा तुम यहाँ पर रहोगी तो पर तुम इसकी देखवाल कर लोगी ये सुनकर यूंसू हाँ बोलती है डिनर करने के बाद जूंसू यूमी को छोड़ने के लिए जा रहा होता है तो दोनों रास्ते में बात कर रहे होते हैं यूमी कहरी होते है कहीं तुम बोले तो नहीं हो कि होटल तक पहुत जाते है और जुन्सु बूर रहा होता है कि तुम होटल के अंदर चली जओ ज्यूमी मना करती है तुम भी यहींपर गिंसु बूर रहा होता है कि मुझे वापश जाकर जुन्सु को गट्णेट बोलना होगा युंबर रहे होते इक तुम क्या कुछ हुआ है जुनसु मना करता है और फिर वो युनसु वो गुड़नाइट बोलता है ये सुनकर युनसु मुसकरा आती है और वो भी जुनसु वो गुड़नाइट बोल देती है और कहरी होते है कि मैं बहुत दाग खुश हूँ क्यूंकि मैं तो मैं दुबारा गुड जूंसु तेसु को बोल रहा हा था है कि तुम विकनद पर क्या कर रहे हो, मैं तो यूमी के साथ वापस घर जा रहा हूँ, ताकि मैं कुछ चीज़े पिक कर सकूँ, क्या तुम भी आना चाहोगे मेरे साथ? तेसु पूश आउता है कि यूंसु भी वहाँ पर रहती थी जूंसु कुछ भी नहीं कहता इसके बाद तेसु बोर रहा होता है कि उसे बात करने के लाता है ये काफी आक्वरड है ये कहने के बाद तेसुग वहां से चला जाता है और वो जाकर यूंसु से मिल रहा होता है और उसे बता रहा होता है कि अब तुम कल से काम पर आ सकती हो यूंसु काफ़े खुश होते हैं और बोर रही होते है कि मैं काफ़े ग्रेटफुल हूँ तेसुक कह रहा होता है कि अगर तुम इतनाए grateful feel कर रही हो तो फिर तुम मझे lunch पे ले जा सकती हो यूंसु बोर रही होती है कि हाँ मैं इतना तो करी सकती हूँ फिर अचानक से तेसुक यूंसु की ओर देखकर बोर रहा होता है और ऐसा सुनने हमारा है कि जो नए डिरेक्टर है वो मैंजर केंब के अगेंस्ट में है और ऐसे rumor वी फैल रहे हैं कि तुम्हारे और नए डिरेक्टर बीच में कुछ चिल रहा है यूंसु क bolig बतारी होती है कि वो जो पर्सन है वो चेर्मैन का यंगर्स बेटा है उन्होंने अपने ट्रबल मेकर बेटे को यहाँ पर भेज दिया और यह एक सीक्रेट है यूंसु कहरी होते है कि मैं थोड़ना उसे जानती हूँ तब ही वो कली एक बता रही होते है कि उस परसन का नाम है हान तेसुक ये सुनते ही यूंसु चौक जाती है तब ही वहाँ पर तेसुक पहुच जाता है रही होते है कि मैं तुम्हें गल्दी से एक अच्छा इंसान समझ लिया था और मैं तुम्हारे यसे लोगों से नफरत करती हूँ ये बोलकर यूंसु वहाँ से जा रही होते है तब जूंसु बोल रहा होता है कि हाँ मैं ऐसा ही हूँ और मैं तुम्हें पसंद करता हूँ दूसरी और जूंसु यूंसु के साथ में पुराने घर में होता है और वहाँ पर सामान सेट करवा रहा होता है इदर होटल में शिफ्ट खतम होने के बाद यूंसू वहाँ से जा रही होती है तब ही वहाँ पर तेसु बहुँच जाता अपनी कार लेकर यूंसू माना कर रही होती है फिर वह तेसु क नहीं मानता है वह उसे वापस उसके पुराने घर की और ले जा रहा होता है रास्ते में जाते दुरान यूंसू को वह सारी गलियां दिखाए देरी होती है जहां पर वो पहले जुन्सू को साथ घुमा करती थी अपनी bicycle पर उन सारे moment को याद करते करते ही युन्सू की आँखों में आसु आ जाते हैं कुछ गंटे बाद वो वापस घर पहुंच जाते हैं तो फिर सब से पहले युन्सू किछन की ओच जाते हैं और वो उन सारे मूमिंस को याद कर रही होती है. फिर यून्सू के पारि ह होती है कि तुम तो ऐसा सोच रही होगए कि मैं दोबारा रू रही हूँ और शायद मैं वापस से पहले जैसी हो गई हूँ ये सुनकर जनन gör आने लग जाता है इसके बाँ शामकू वो चारो पास एक एक बीच पर जाते हैं और वहाँ पर पोउचकर जुंसू और तेसू की फिशिंग कर रहे होते हैं यूमी और यूनसू साथ में समान सेट कर रहे होते हैं यूमी बूल रही होते हैं कि तूम काफी e close रही हो अपने कज़न के जुनसू हाँ कहते हैं वो यूमी से पूश ही होते हैं कि तुम कैसे मिले दी जुनसू से यूमी बता रही होते हैं कि सबसे पहले मैं तेसू कोई फ्रेंड थी जुनसू सो मुझसे बात भी नहीं करता था फिर एक दिन उसने मुससे अचानक पूछा कि मैं दोबारा पैदा होकर क्या बनना चाहूंगी यूंसू पूछ यह होती है कि तुमने क्या जवाब दिया उसे यूमी बताती है कि मैंने जवाब दिया कि मैं एक ट्री बनना चाहूंगी यूंसु थोड़ी से सर्प्राइब रहते है की उसने यही सम बाद जूंसु सो ही बौली होती है बच्पन में यूमी बूरी होती है की ऐसी हमारी मुलाकात हुई और तब से हमारी ऐसी बाचित बढ़ी इदर तेसुक जुनसु के साथ फिशिंग कर रहा होता और उसे बता रहा होता है कि मैंने युनसु को बता दिया है कि मैं उसे पसंद करता हूँ जुनसु बूर रहा होता है कि फिर युनसु ने क्या कहा है तेसु कहता है कि युनसु ने कुछ भी नहीं कहा है लेकिन तुम वेट करो मैं तो दिखा कर रहा हूँगा कि मैं अकेला ही परसन हूँ जो कि उसे खुश रख सकता हूँ लेकिन क्या मैं उसे डेट कर सकता हूँ मैं तुम से मांगना चाता हूँ परमिशन जुनसु बूर रहा होता है कि अगर मैंने मना करा तो फिर क्या तुम युनसु को भूल जाओगे तेसु को मना करता होता है कि मैं तुम्हारी परमिशन नहीं मांग रहा हूँ लेकिन फिर भी तुम साइट पर ऐसा ब्रेस्ट रहोगे मेरे लिए फिशिंग करने के बाद वो चारो साथ में खाना खारे होते हैं तेसु पूछ रहा होता है युनसु से क्या तुम इसकी मैटरनल कजर हो या फिर पैटरनल कजन हो जुनसु कहरा होता है कि इससे क्या फरक पड़ता है तब यूमी बूर रही होते है कि इन दोनों के नाव जुनसु और यूनसु है तो फिर शायद यूनों पैटरनल कजन होंगे जूनसु ऐस बात का कोई भी जवाब नहीं देता और यूमी से पूछ आओता है कि तुम किस बारे में यूनसु से बात कर रही थी यूमी बोल रही होते है कि मैं उसे बात कर रहे थी कि हम कैसे मिले थे पहली बार और हमारी बात्चित कैसे हुई थी तब ही तेसु कहता है क्या तुम उस बारें बात कर रहे थी कि तुमने बोला था कि तुम दुबारा पैदा होकर एक ट्री बनना चाहती हो ये बोलकर वो हसन लजाता है फिर यूंसू से पूश रहा होता है कि तुम क्या बनना चाहोगी दुबारा पैदा होकर यूंसू सोचन लजाता है फिर कुछ सेकंड बात वो बोलते है कि मैं दुबारा से जूंसू की सिस्टर बनना चाहूंगी तेसु भोड़ रहा होता है कि जुनसु तुम तो खुश होना चाहिए खाना खाने के बाद तेसु युनसु को अपने साथ लेकर जाता है उसे फिच्छिंग सिका रहा होता है इदर जुनसु और युमी साथ में बैठे होते हैं युमी बता रही होते है कि जुनसू वाक के लिए बाहर गया है क्या तुमने युनसू को देखा है ते सुक मना कर देता है जुनसू वाहर वाक के लिए जाता है और वो वाक करते करते ही जब पर पहुँच जाता है कि तुम अक्शर यहां पर आकर रोया करती थी जब भी हम घर जाते था अक्शर यहां इसे गुजरते हुए जाते थे और अगर किसे दिन बारिष हो जाए तो फिर हम यहाँ पर आकर रुकते थे क्या तुम के यह सब याद नहीं है जुनसू कहरी होते है कि मुझे इतना कुछ याद नहीं है मैं याद नहीं करना चाहते हूँ क्योंकि यो बहुत सारी अच्छी मेमरीज थी मेरे लिए और अब मैं अतनी कुछ नहीं हूँ अपनी लाइफ में लगता है कि वाके में उन सारी चीदों के बारे में भूल गई हूँ जुनसू को सब कुछ याद होता है फिर यो ऐसा प्रिजणंट कर रही होते है कि उसे कुछ भी याद नहीं है है के बारे में इसके बाद जुनस यूनस vocal के सामने आकर बैठ जाता है कि बहुत टाइम हुआ बहूए अब तुम्हें पईगी बैट डेता हूं जुनस मस्कान लग जाती है और जुनस की बैग पर बैठ जाती है दूसियर और यूमी और तेसु के बाहर होते है और ऑर दोनों जुनसु और युनसु का अन्तिदार कर रही होते हैं तब ही वहाँ पर एक लड़की पहुँच चाते है वो लड़की होती है शिने शिने खुश होकर तेशो के पास जाते हैं उसे हक करके बूरर होते हैं कि मैं तुम्हें बहुत मिस्स किया है इदर जुनसू युनसू को पिगी बैर रैट दे रहा होता है के बाद वो बूर रही होती है आप तो ठगे हो गए तो फिर में ज़न नीछे तार दो जुनस्व नीचे तारता और जुनसव आगए की और चलने लग जाती है और जुनसॵ उसके पीछरे पीछरे चल रहा होता है इदर घर पे शीने अपने भाई जुनसू के बारें पूश रही होती यूँ भी बता रही होती कि उपने कजन के साथ बाहर गया है शीने बूर रही होती कौन सी कजन तुम्हारा कहने के क्या मतलब है तब ही वहाँ पर जुनसू और जुनसू पहुच जाते हैं तो दोस्तों यहें पर खतम होता है यह एपिसोड